हेलो एवरीवन सो आज मैं आप सब लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ Red Valvet cake की रेसिपी जिसको हम बना रहे हैं vanilla premix से। तो मैंने यहाँ पे डिलीशियस ब्रांड का वन कप vanilla premix ले लिया है क्योंकि मुझे हाफ़ के जी का cake बनाना है। और इसमें वन फोर्थ चम्मच जितना मैंने कोको पाउडर ऐड किया है और कुछ ड्रॉप हम इसमें ऐड करेंगे रेड फ़ूड कलर की। और फिर इन सबको मिक्स करके इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हमको इसका एक स्मूथ सा बैटर बना करके रेडी कर लेना है। और आज जो हम ये cake बना रहे हैं रेड वेलवेट, ये हम बिना cream cheese के बनाएँगे और जो कि टेस्ट में भी बहुत ही अच्छा लगता है तो आप पूरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो देखिए थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम इसको अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। कभी भी जब आप cake बैटर बनाते हैं तो उसमें डायरेक्ट पानी ऐड मत करिए थोड़ा थोड़ा बैचेस में करके ही ऐड करिए। और यहाँ पे मुझे रेड कलर थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने कुछ ड्रॉप उसकी रेड फ़ूड कलर की और ऐड कर ली हैं। लास्ट में मैंने यहाँ पे एक चम्मच ऑयल ऐड किया है और अगेन हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये cake मुझे बनाना था heart shape में तो मैंने यहाँ पे heart shape का cake टिन ले लिया है। इसको मैंने अच्छे से ऑयल से ग्रीस करके बटर पेपर लगा दिया है। आ, वैसे तो आप heart shape में cake से भी आप बना सकते हैं और जब भी मुझे नेक्स्ट टाइम इसका ऑर्डर मिलेगा heart shape cake का तो मैं आपकी आपके साथ उसकी वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी कैसे आप राउंड शेप से हार्ट हार्ट वाला जो cake है वो रेडी कर सकते हैं।
और राउंड वाले cake
तो मैंने बैटर को अच्छे से ट्रांसफ़र कर लिया cake टिन में और उसको मैंने टैप कर लिया है और एक बड़े से बर्तन को मैंने यहाँ पे प्री हीट होने रख दिया था पाँच मिनट के लिए फुल फ्लेम पे और नीचे मैंने इसमें प्लेट रखी है। आपको डायरेक्ट कभी भी cake टिन को नहीं रखना है बर्तन में, नीचे आपको प्लेट या स्टैंड का यूज़ करना है। और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने 20 से 25 मिनट के लिए बेक कर लिया है। ये देखिए 25 के पच्चीस से 30 मिनट बाद मैंने चेक किया तो एकदम क्लीन थी टूथपिक। और उसके बाद इसका ढक्कन हटा करके आपको इसको ठंडा होने के लिए रख देना है। और यहाँ पे हम cream cheese का यूज़ नहीं कर रहे हैं तो इसकी जगह पे हम यूज़ करेंगे वाइट चॉकलेट कंपाउंड का। तो यहाँ पे मैंने टू एम का वाइट चॉकलेट कंपाउंड लिया, उसको मैं छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। और इस, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप मिल्की बार चॉकलेट का जो वाइट चॉकलेट आती है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने एक कटोरी में यहाँ पे थोड़ा सा वाइट कंपाउंड ले लिया है और उससे जितना हमने कंपाउंड लिया उससे थोड़ा सा कम ही हमें मिल्क ऐड करना है। और इसको मैं डबल बॉयलर से मेल्ट करूँगी क्योंकि वाइट चॉकलेट बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। अगर मैं डायरेक्ट इसको गैस पे मेल्ट करूँगी तो वो ख़राब हो सकती है या बर्न हो सकती है। तो इस तरीके से मैं डबल बॉयलर से मेल्ट कर लूँगी और कभी भी आप वाइट चॉकलेट मेल्ट करें तो आप उसको स्टील के ही किसी बर्तन में मेल्ट करिएगा। एल्यूमिनियम में अगर आप करेंगे वाइट चॉकलेट या वाइट चॉकलेट गनाश को तो वो एक आपका काला पड़ जाएगा। तो देखिए मैंने एक स्टील की कटोरी में उसको डबल बॉयलर मेथड से अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए कितने बढ़िया से हमारा गनाश बन के रेडी हो गया है। और थोड़ी सी वाइट चॉकलेट को मैंने ग्रेट करके फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख दिया था, जिसको हम cake की फिलिंग में यूज़ करेंगे as a white choco chips. तो देखिए cake अच्छे से ठंडा हो गया है, उसको हम डीमोल्ड कर लेंगे, बटर पेपर हम उसका रिमूव कर देंगे।
और जो cake की टॉप लेयर है उसको मैं थोड़ा सा रिमूव करूँगी, जिसको हम यूज़ करेंगे cake से क्रम बनाने, रेड वेलवेट क्रम्स बनाने के लिए। तो टॉप लेयर को तो पतला सा मैंने रिमूव कर दिया है और मैं बाकी की cake को इक्वली थ्री लेयर्स में कट कर लूँगी। मैं यहाँ पे नाइफ़ की हेल्प से कर रही हूँ। आप इसको अगर आप बिगिनर हैं, आपको दिक्कत आती है इस तरीके से करने में, तो आप थ्रेड की हेल्प से भी कर सकते हैं। एकदम इवन लेयर कट होती है अगर आप थ्रेड से करते हैं तो। और उसकी वीडियो मैं आप लोगों के साथ ऑलरेडी अपने शॉर्ट्स पे शेयर कर चुकी हूँ। तो देखिए कैसे मैंने उसको ईजिली थ्री लेयर्स में यहाँ पे कट कर लिया है। और इसके बाद यहाँ पे cake को सोक करने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी क्रश में पानी ऐड किया है। वैसे रेड वेलवेट केक में ये नहीं जाता है, बट cake के टेस्ट को थोड़ा सा और इन्हेंस करने के लिए मैंने ये यूज़ किया है ताकि थोड़ा सा टेस्ट जो है वो और बढ़ जाए। और जो हमने वाइट गनाश बना के रखा था उसको मैंने क्रीम में ऐड कर लिया। थोड़ी सी क्रीम मैंने ले ली है जो फिलिंग में यूज़ होगी, उसमें हमने ये वाइट चॉकलेट वाला गनाश ऐड करके हम उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो जो उसका टेस्ट जो है ना वो ऑलमोस्ट cream cheese के जैसा ही लगता है इससे करने से। तो यहाँ पे मैंने एक cake बोर्ड ले लिया है, थोड़ी सी क्रीम को हमने नीचे अप्लाई कर दिया है और जब हम अपने cake की फ़र्स्ट लेयर को यहाँ पे रख लेंगे, उसको हम इसी शुगर सिरप से अच्छे से सोक कर लेंगे, स्ट्रॉबेरी वाले सिरप से। और सोकिंग आपको बहुत अच्छे से करनी है, आप चेक कर लीजिएगा कहीं पर भी अगर आ, जो है cake सोक नहीं हुआ है तो वहाँ आप अच्छे से दोबारा से सोक कर लीजिएगा। और वही वाली जो गनाश वाली हमारी क्रीम थी उसको मैंने अप्लाई कर दिया है। और साथ ही साथ ये heart shape में cake है तो हम cake की शेप को भी मेंटेन करते हुए चलेंगे। और जो वाइट चॉकलेट मैंने ग्रेट करके रखी थी उसको भी मैंने देखिए cake पे डाल दिया है फिलिंग में, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। और अब सेकेंड लेयर के लिए मैंने cake की टॉप लेयर को उल्टा करके इस तरीके से रख दिया है। और सबसे पहले हम cake की साइड वॉल्स को सील करेंगे, जिससे कि हम हमारे मतलब cake की क्रम कोटिंग भी होती जाएगी और हमें फाइनल आइसिंग में दिक्कत नहीं जाएगी और cake का शेप भी मेंटेन रहेगा। और इसको भी अच्छे से स्ट्रॉबेरी वाला जो हमने सिरप रेडी किया था उससे हम अच्छे से इसको सोक कर लेंगे। अगेन मैंने क्रीम की लेयर अप्लाई की है और ग्रेटेड वाला हम इसमें चॉकलेट ऐड करेंगे। सेम प्रोसेस को आपको रिपीट कर लेना है। और जो cake की मिडल वाली लेयर थी उसको मैंने टॉप पे रखा है और फिर से हम साइड से पहले इसकी क्रम कोटिंग कर लेंगे। cake की आइसिंग में ये स्टील वाले जो मेरा ये स्केल है इसी का ही यूज़ करती हूँ। और अभी फाइनल लेयर हमने cake की रख ली है, उसको भी हम शुगर सिरप से अच्छे से सोक कर लेंगे। और देन हम इस पर थोड़ी सी क्रीम को लगा करके cake की हम अच्छे से क्रम कोटिंग कर लेंगे। क्रम कोटिंग करने के बाद हमें जो cake का बोर्ड है उसको अच्छे से क्लीन करना होगा और फिर हम उसको सेट होने के लिए फ्रिज में अप्रॉक्स 10 से 15 मिनट के लिए हम रख देंगे, जब तक हम cake का जो हमें डेकोरेशन करना है हम उसकी प्रिपरेशन कर लेंगे। इस तरीके से अगर आप रेड वेलवेट केक बनाएंगे वाइट चॉकलेट का यूज़ करके तो cake का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। और मुझे जो कस्टमर ने cake की पिक भेजी थी उसमें हार्ट हार्ट के टॉपर लगे हुए थे फॉन्डेंट से बने तीन, तो मैंने यहाँ पे वाइट फॉन्डेंट को रोल कर लिया है और उसमें मैं हार्ट वाले कटर से मैं तीन हार्ट्स को कट कर लूँगी और देन हम उसको टूथपिक में इस तरीके से इंसर्ट कर लेंगे। और जैसा मुझे कस्टमर ने पिक सेंड की थी उसी के अकॉर्डिंग ही मैंने यहाँ पे एक हार्ट थोड़ा सा छोटा रखा है और दो हार्ट्स को थोड़ा सा बड़ा रखा है। मैं पिक भी आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए।
और देखिए टूथपिक हमें तीनों ही हार्ट्स में इंसर्ट करके रख लेना है। और जो हमने cake की टॉप लेयर रखी थी उससे हम cake के क्रम्स बना लेंगे Red Valvet cake के लिए। तो ऊपर वाली जो लेयर थी उसको मैंने एक ग्राइंडर जार में डाल दिया है और मैंने इसमें थोड़ा सा रेड कलर ऐड किया था, एक दो drop red food colour add किया था और फिर उसको अच्छे से मैंने ग्राइंड कर लिया। उसको साइड में रख दिया है, cake अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम cake की कर लेंगे फाइनल आइसिंग। और फाइनल आइसिंग भी मैं स्केल से ही कर रही हूँ, मैं पाइपिंग बैग का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अगर आपको इस तरीके से दिक्कत आती है तो आप पाइपिंग बैग में क्रीम फिल करके भी cake की फाइनल आइसिंग कर सकते हैं। और जितनी ज़्यादा आप इसमें प्रैक्टिस करेंगे फाइनल आइसिंग के लिए उतनी अच्छी ही आपकी फिनिशिंग आएगी। एक या दो बार में तो नहीं आती है फिनिशिंग। तो देखिए मुझे भी इतना टाइम हो गया है cake बनाते हुए, फिर भी मुझे भी फिनिशिंग देने में थोड़ा सा भी टाइम लगता है। तीन से चार बार अच्छे से cake की फिनिशिंग कर लेनी है जब तक कि cake में एक प्रॉपर फिनिशिंग जो है वो ना आ जाए। और क्रीम हमेशा ज़्यादा अप्लाई की करा करिए आप फाइनल फिनिशिंग के टाइम पे, क्योंकि जो भी एक्स्ट्रा क्रीम होती है उसको हम स्क्रैपर से बाद में निकाल ही लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्रीम जो है वो मेरी यहाँ पे थोड़ी सी कम पड़ गई थी, cake मेरा बेस दिख रहा था तो मैंने थोड़ी सी क्रीम यहाँ पे और अप्लाई कर ली है। और फिर से हम cake कॉम की हेल्प से cake को एक अच्छा सा शेप दे देंगे। और मैंने यहाँ पे heart shape में, वैसे तो हम बीच से इसको कट करते हैं ताकि प्रॉपर शेप दिखे, बट जो कस्टमर ने फ़ोटो भेजी थी उसमें वो कट नहीं था, cake इसी तरीके से दिख रहा था heart shape, तो इसलिए मैंने भी उसको कट नहीं किया है। और देन हम अब cake की एजेस को भी अच्छे से क्लीन कर लेंगे। तो बस मैं स्केल को इस तरीके से cake पर रख रही हूँ और उसको फिर मैं आगे की तरफ करके उसको मैं स्क्रैपर से बार बार स्केल को क्लीन कर रही हूँ, फिर ही मैं दोबारा कर रही हूँ। तो देखिए अच्छे से हमारी जो cake की फिनिशिंग है वो हो गई है। और अभी जो हमने रेड वेलवेट के क्रम्स बना करके रखे थे उसको हम cake की टॉप पर इस तरीके से स्प्रिंकल कर देंगे। और जब भी आप ये Red Valvet cake बनाए ना तो क्रम्स के लिए आप थोड़ा सा ज़्यादा रखिएगा, क्योंकि ना मेरा देखिए यहाँ पे क्रम्स थोड़े से कम पड़ गए हैं, तो इसलिए थोड़े से आपको ज़्यादा cake की टॉप लेयर निकालनी है और फिर उसको आपको अच्छे से क्रम कर लेना है। और जो फ़ोटो मेरे को कस्टमर ने भेजी थी cake की, तो उसको मैंने साइड में दूसरी फ़ोन पे निकाल कर रखा हुआ है और उसको देखते हुए ही मैं cake का डेकोरेशन जो है वो करती जा रही हूँ। तो अच्छे से देखिए क्रम्स को मैंने ऊपर स्प्रेड कर लिया है और नीचे भी हमें थोड़े से क्रम्स डालने हैं, तो उसको मैं नीचे क्रम्स डाल करके उसको स्केल की हेल्प से हम अच्छे से स्टिक कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे मेरे पास क्रम्स जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा कम पड़ गए थे, क्योंकि ना मैंने थोड़ी सी कम लेयर को रखा था और सारे क्रम्स मेरे ऊपर ही लग गए थे, बट फिर भी मैंने जैसे तैसे इसको एडजस्ट किया और नीचे भी देखिए इस तरीके से मैंने क्रम्स डाल करके उसको स्केल से फिनिशिंग कर ली। और आप लोगों को अगर आज के cake का डेकोरेशन पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए cake हमारा ऑलमोस्ट हो गया है रेडी और मैंने इसको इसमें ये वेलवेट के क्रम्स लगा करके फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया था। फॉन्डेंट के टॉपर्स मैंने इस पर अभी नहीं लगाए थे क्योंकि वो मेल्ट हो जाते। तो और जब मैं इस पर टॉपर लगाने की मतलब कस्टमर आ चुके थे उसके बाद ही मैंने इस पर ये टॉपर लगाया, इसलिए मैं उसकी वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाई हूँ। और ये रहा हमारे cake का फाइनल लुक। आप लोगों को आज का cake का डेकोरेशन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना।